नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आपका दोस्त Pradeep Kumar Bangde. आपका इस कार्यक्रम में स्वागत है, जिस कार्यक्रम का नाम है आपकी फरमाइश। दोस्तों, आज मैं आप लोग की एक फरमाइश पूरी करने जा रहा हूँ। आज मैं आपको बताऊँगा कि घबराहट से बचने के घरेलू उपचार। तो दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो आपसे अनुरोध है कि आप इसे लाइक करें। वीडियो के नीचे एक रेड कलर का बटन है, उसे दबा के आप सब्सक्राइब करें। बाजू में एक बेल है, उसे भी दबाएँ ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ वो सबसे पहले आप तक पहुँचे। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल को पहले ही सब्सक्राइब कर चुके हैं तो मैं आपका दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ, धन्यवाद करता हूँ, आपका अभिनंदन करता हूँ कि आप मेरे चैनल को ध्यान से सुन रहे हैं, देख रहे हैं। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें ताकि आपके दोस्त भी लाभ उठा सकें। तो चलिए दोस्तों, घबराहट यानी कि Anxiety एक प्रकार का मानसिक विकार है। दोस्तों, इससे मेडिकल भाषा में Anxiety डिसऑर्डर को नर्वस सिस्टम पर अधिक प्रेशर पड़ना भी कहते हैं। Anxiety से ग्रसित लोगों की संख्या दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। यही सही समय है, इसका इलाज नहीं किया तो धीरे धीरे ये एक गंभीर बीमारी हो सकती है। हालाँकि Anxiety अटैक को कंट्रोल करने के लिए दवाइयाँ, साइकोथेरेपी आदि कई प्रकार के उपचार जो है मौजूद है। पर यहाँ पे ध्यान देने योग्य बात यह है कि दवाओं पर निर्भरता एक नशे की लत के रूप में हो सकती है, इसलिए इसके उपचार के लिए घरेलू उपचार सबसे बढ़िया है। तो मैं आपको कुछ उपाय बता रहा हूँ दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा। पहला, कैमोमाइल चाय। कैमोमाइल चाय में औषधीय और रोगाणुनाशक गुण होते हैं, जिसके कारण इसका उपयोग दवा के रूप में बहुत पहले से किया जा रहा है। इसे एंटी इन्फ्लेमेटरी और शांत रहने वाले गुण Anxiety को काफ़ी हद तक कंट्रोल करने में मदद करता है और नर्वस सिस्टम को शांत करने में मदद करता है। इसके अलावा कैमोमाइल में निहित कुछ तत्व वैलियस जैसे कि मादक पदार्थ की तरह मस्तिष्क को रिसेप्टर्स करने के लिए बाध्य करती है। कैमोमाइल की चाय बनाने के लिए क्या करना है बता देता हूँ। एक कप पानी में सूखे कैमोमाइल के दो चम्मच मिलाकर अच्छे से उबालना है आपको दोस्तों, बढ़िया उबाल लें। फिर इसमें शहद एक चम्मच मिला लें। इसे गर्म चाय की तरह दिन में तीन बार ले। जी हाँ दोस्तों, तीन बार आपको लेना है। इससे आपका दिमाग शांत हो जाएगा और आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली जो है वो मजबूत होगी। दूसरा उपाय बता देता हूँ, नींबू बाम।
जहाँ दोस्तों, नींबू बाम इस जड़ी बूटी का उपयोग स्ट्रेस और Anxiety को कम करने और अनिद्रा को दूर करने के लिए लंबे समय से किया जा रहा है। नींबू बाम आपको चाय, कैप्सूल या अन्य शांत जड़ी बूटी के साथ मिक्स करके मिला सकते हैं। नींबू बाम से बनी चाय आराम तंत्रिका तंत्र को उत्तेजित करती है, यानी कि आपको जो है आराम पहुंचाती है। Omega three fatty acid. Omega three fatty acid घबराहट के लक्षण को कम करने और शरीर में स्ट्रेस केमिकल के स्तर जैसे कि एड्रेनालाईन और कोर्टिसोल को कम करके मूड को अच्छा करने में मदद करता है। फैटी फ़िश जैसे कि ट्यूशा और सालम, अखरोट, अलसी के बीज में ओमेगा फैट थ्री प्रचुर मात्रा में होता है। तो दोस्तों, ओमेगा थ्री फैट के ऊपर भी मैंने एक प्रोग्राम बनाया, आप चाहे तो उसको देख सकते हैं, उसमें आपको डिटेल मिल जाएगी। इसमें मैं आपको शॉर्टकट बता रहा हूँ। चौथा है जिंको बिलोबा। इस जड़ी बूटी का सेवन मेमोरी डिसऑर्डर और ऐसी समस्या के लिए किया जाता है जो मस्तिष्क में रक्त के प्रवाह को कम कर देती है, जैसे मेमोरी लॉस, फोकस की कमी और मूड बदलाव। यही जड़ी बूटी पूरी तरह से सुरक्षित है और लंबे समय से इसका उपयोग किया जा रहा है। पांचवा है लेवेंडर। यह लोकप्रिय जड़ी बूटी आपके शांत प्रभाव के कारण लोकप्रिय है। कई स्टडी के अनुसार यह सिद्ध हो चुका है कि इसकी खुशबू हृदय गति और ब्लड प्रेशर को कम करने में सहायक होती है। यह भावनात्मक एंटी इन्फ्लेमेटरी के रूप में सहायक है। इसके इस्तेमाल करने से Anxiety कम महसूस होता है, यानी कि घबराहट कम महसूस होती है। लेवेंडर के तेल का इस्तेमाल किया जाता है। एक और जर्मन अध्ययन के अनुसार विशेष रूप से तैयार lavender tablet general Anxiety disorder से पीड़ित लोगों के चिंता के लक्षणों को प्रभावी ढंग से कम करने में मदद करती है। तो दोस्तों, लेवेंडर जो है इसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। छठवां है कावा। साउथ पैसिफिक एरिया में मिलने वाला औषधि है कावा। कावा बेचैनी से परेशान लोगों के लिए बहुत कारगर सिद्ध होता है। इस पौधे का प्रभाव दिमाग और केंद्रीय तंत्रिका तंत्र के अन्य अंगों पर काम करता है। कावा की जड़ी का इस्तेमाल Anxiety, स्ट्रेस, डिप्रेशन, सिर दर्द, बेचैनी, अनिद्रा और भावनाओं को शांत करने के लिए किया जाता है। अध्ययन से पता चलता है कि ये घबराहट के लिए आशाजनक विकल्प है। सातवां है एल थिएनाइल या ग्रीन टी। जी हाँ दोस्तों, ग्रीन टी आजकल बहुत प्रचलित है। तो ग्रीन टी अगर आप लेते हैं तो ये आपकी जो घबराहट है उसको ख़त्म कर देगी। ग्रीन टी एंटीऑक्सीडेंट गुणों और स्वास्थ्य लाभों के कारण बहुत लोकप्रिय है। एल थिएनाइट ग्रीन टी में एक एमिनो एसिड है। एल थिएनाइट हृदय गति और ब्लड प्रेशर को नियंत्रण करने में सहायक है और Anxiety को कम करने में भी आपकी मदद करता है। एक अध्ययन के अनुसार 200 मिलीग्राम एल थिएनाइल लेने से परीक्षण के दौरान चिंता की आशंका वाले विषय में छात्रों में बहुत शांत और अधिक ध्यान केंद्रित का परिणाम मिला है। तो दोस्तों, ये तो था कुछ घरेलू उपाय। अब मैं आपको कुछ एक्सरसाइज भी बता देता हूँ। योगासन करें दोस्तों, अगर आप घबराहट होती है तो बेस्ट ये है कि आप जो है अपनी श्वास नली, यानी कि जो है आपको ये करना है कि अपने घबराहट को जो है जो है एक्सरसाइज के माध्यम से रोक सकते हैं। तो उसके लिए आपको करना क्या है, कुछ आसन है, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसको आप करेंगे तो बिल्कुल जो है आपको जो है घबराहट नहीं होगी। तो घबराहट से बचने के लिए आपको कुछ छोटी-छोटी बातें हैं उनका ध्यान रखना है। सबसे खास बात जो है वो मैं आपको बता देता हूँ। सीधे खड़े हो जाए और गहरी सांस लें। जहाँ दोस्तों बिल्कुल सीधे खड़े हो जाइए आप, गहरी सांस लेना आपको बहुत गहरी। इसके बाद थोड़ा और जोर लगाकर सांस को बाहर निकालना। जी हाँ दोस्तों, सांस को पूरा नाभि के माध्यम से पूरा बाहर निकाले, नाभि में जोर पड़ना चाहिए पूरा। जब सांस बाहर निकलेगी तो हम हम की आवाज आने लगेगी। ऐसा कम से कम तीन से चार बार आप दोहराइए। जी हाँ दोस्तों, तीन से चार बार आप दोहराएंगे तो आपको राहत मिलेगी। अगर आप किसी से बात करते समय बहुत ज़्यादा नर्वस हो तो अपने मुंह को अपने हाथों से ढकें और फिर ऐसे ही ज़ोर ज़ोर से सांस लें और बाहर निकालें। इसे ठीक वैसे ही करें जैसे आप खांसते समय करते हैं। यकीन मानिए मिनटों में आपके नर्वस सिस्टम और जो है जो आपको घबराहट होती है वो दूर हो जाएगी। तो ये एक मैंने कुछ उपाय बताया, तो दोस्तों इसको करें, घबराहट आपकी दूर होगी। फिर से बता देता हूँ, सीधे खड़े होकर सांस अंदर लें और बाहों को ऊपर छत की तरफ ले जाए और उंगली को पूरी तरह फैला दें। अब मुंह को नीचे की तरफ झुकाएं और मुंह को पूरा खोलते हुए जीभ बाहर निकाल लें। इस समय ऐसा महसूस करें जैसे कि शरीर की सारी सांस भाव जो है आपके पैरों पर है, जो भार जो है आपके पैरों पर है। अब इसी पोजीशन में बने रहें और सांस बाहर निकालें और फिर वापस शुरुआती पोजीशन में आ जाएँ। किसी भी मीटिंग में जाने से पहले या जब भी किसी से बात करने में नर्वस हो तो इस प्रकार दो से तीन बार आप प्रक्रिया करें, आपकी घबराहट दूर होगी। तो दोस्तों, कहने का मतलब बिल्कुल सीधा और साफ है कि आपको गहरी सांस लेनी है। जब आप सांस जब छोड़े तो आपके जो आवाज़ है वो हम करके ऐसे आनी चाहिए, हम करके। अगर इस तरह से आवाज़ आती है तो चार पांच बार कीजिए, आपकी घबराहट एकदम गायब हो जाएगी। उम्मीद करता हूं दोस्तों मैंने आपको जो जानकारी दी है, जो टिप्स दी है, आप उसका इस्तेमाल करके अपनी घबराहट से जो है आप राहत पाएंगे। दोस्तों आप लोग को मैं फिर कहना चाहूँगा कि दवाइयों का इस्तेमाल ना करें। दवाई लेने से आपको नशे की लत हो सकती है, वो कोई सही विकल्प नहीं है। तो जो विकल्प मैं सामान्य तौर से मैं बता चुका हूँ उसका इस्तेमाल करें। जिस तरह से कि मैंने आपको बिल्कुल सीधा खड़ा होकर एक्सरसाइज बताई है वो करें। दूसरा है आप ग्रीन टी ले लें, लेवेंडर लें, नींबू बाम ले, इस तरह की जो मैं चार पांच चीज़ें आपको बता चुका हूँ उसको बार बार नहीं बताऊंगा मैं। तो इन सब चीज़ों को जो है आप इस्तेमाल करें, निश्चित आपकी घबराहट दूर होगी। खास बात, अपने आप को एकांत में ना रखें, लोगों से मिलें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से बात करें, इससे आपकी जो है घबराहट दूर होगी। तो दोस्तों आपको मैंने जो जानकारी दी वो ज़रूर अच्छी लगी होगी। तो इसी के साथ अपने दोस्त।